नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल एक बार फिर हाजिर हुआ हूं आपके सामने एक और नई वीडियो के साथ। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, कंपेयर करने वाले हैं pioneer की दो वैरायटियों को, 45 एस पैंतीस और 45 एस बयालीस। इन दोनों की तुलना आपस में करने वाले हैं कि आखिर इनमें से जो है कौन सी की क्या विशेषताएं हैं। तो अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का बटन दबाएं, लेकिन अगर फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारा जो फेसबुक पेज का लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दोनों की दिनों की, कि आखिर कितने दिनों में पककर ये दोनों वैरायटियाँ तैयार होती हैं। तो जो 45 एस बयालीस है वो 120 से लेकर के 125 दिन का समय लेती है पूरी तरह पककर तैयार होने में, जबकि जो 45 एस पैंतीस है वो 105 से 110 दिन के समय में पककर तैयार हो जाती है, यानी कि ये कम समय में पकने वाली वैरायटी है। उत्पादन की बात करें तो जो 45 एस बयालीस का उत्पादन है वो 10 से 12 क्विंटल प्रति एकड़ का जो है देखने को मिलता है, जबकि जो 45 एस पैंतीस है उसका 9 से 10 क्विंटल प्रति एकड़ का देखने को मिलता है। दोनों के बुआई के समय की बात कर लेते हैं तो जो 45 एस बयालीस है उसको आप अक्टूबर के अंतिम सप्ताह से लेकर के 20 नवंबर तक उसकी जो है बुआई या फिर बिजाई आप कर सकते हैं, जबकि जो 45 एस पैंतीस है इसकी आप अंतिम सितंबर से लेकर के 5 नवंबर तक इसकी बिजाई कर सकते हैं, यानी कि अगेती भी और पिछेती भी। अब बात कर लेते हैं तेल मात्रा की, तो दोनों ही वैरायटियों के अंदर 40 से 42 परसेंट तेल मात्रा पाई जाती है। ऊंचाई की बात करें तो 45 एस बयालीस की जो ऊंचाई है वो 6 से 7 फीट की होती है, जो काफ़ी ज़्यादा होती है, जबकि जो 45 एस पैंतीस है इसकी ऊंचाई मुश्किल से 5 फीट जाती है। दानों की बात करें तो 45 एस बयालीस के अंदर 18 से 20 दाने जो है प्रति फली के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। बीज दर की बात करें तो बीज दर दोनों का सेम ही लगेगा, एक के जी प्रति एकड़ के हिसाब से आप डाल सकते हैं। लेकिन अगर नवंबर में आप बिजाई करते हैं तो सवा के जी से डेढ़ के जी तक बीज भी लग जाता है, क्योंकि जो पिछेती बिजाई होती है उसमें आधा अंकुरण नहीं होता है। बात कर लेते हैं अब इनकी कीमतों की, क्या आखिर दोनों की कीमतों में कितना अंतर है। तो जो pioneer की 45 एस बयालीस है वो आपको तकरीबन पाँच सौ रुपये किलो के हिसाब से जो है मार्केट में मिल जाएगी, या फिर आप इंडिया मार्ट या बिग हाट से उन जो है ऑर्डर कर सकते हैं। जबकि जो 45 एस पैंतीस है उसको आप तकरीबन 500 या साढ़े पाँच सौ के आसपास ही आप उसको भी जो है ऑर्डर कर सकते हैं, बिग हाट से कीजिए या इंडिया मार्ट से कीजिए, या फिर आपको जो है अपने नज़दीकी मार्केट में हो सकता है ये इससे भी कम पैसों में मिल जाए। जो 45 एस बयालीस है ये तकरीबन तीन सिंचाइयों की इसको ज़रूरत होती है, क्योंकि 120 से 125 दिन का समय लेती है, जबकि जो pioneer की 45 एस पैंतीस है इसमें अगर आप एक या दो पानी भी लगा देते हैं तो भी ये हो जाती है, क्योंकि ये काफ़ी कम समय की सरसों होती है, बहुत जल्दी जो है पककर तैयार हो जाती है।
दोनों ही वैरायटियों की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो काफ़ी अच्छी होती है, लेकिन जो पैंतालीस एस पैंतीस है इसकी हाइट कम होने के कारण जो है ये गिरती बहुत कम है, जबकि जो पैंतालीस एस बयालीस है वैसे तो गिरती नहीं है, लेकिन ज़्यादा हाइट होने की वजह से कई बार जो चांसेस हो जाते हैं इसके गिरने के। तो दोस्तों बस यही था पैंतालीस एस पैंतीस और पैंतालीस एस बयालीस दोनों की वैरायटियों के बारे में। अब आपको तय करना है कि आपके हिसाब से कौन सी वैरायटी इनमें से फिट बैठती है। तो मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि और भाइयों तक पहुंच सके। मैं कामना करता हूं कि आपका आज का दिन शुभ हो और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।